तो दोस्तों KR EDUCATION HUB पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज अपन जो है इस वीडियो में बात करने वाले हैं आपके चंडीगढ़ और जम्मू से वैकेंसी related issue है। साथ ही जोधपुर का भी अपन यहाँ पे बात करेंगे कि यहाँ पे जो है 69 लोगों को ही joining क्यों दी जा रही है, बाकी लोगों को यहाँ पे joining क्यों नहीं दी जा रही। और इसके साथ ही जो है एक ऑडियो viral हो रहा है, उसकी क्या सच्चाई हो सकती है उस बारे में भी अपन जो है डिटेल से बात करेंगे। और दोस्तों आप सभी को बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पे जो है मैंने अपने दोस्तों से, अपने साथियों से जितनी जानकारी कलेक्ट कर पाया हूँ वो मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे share करूँगा। जो है बाकी मेरी हेडक्वार्टर से कोई बात नहीं हो पाई है, वैसे मेरे को एकदम ऑथेंटिक कोई ऐसी जानकारी प्राप्त नहीं हुई है। वैसे इधर उधर सोर्सेज से जो मेरे को जानकारी प्राप्त हुई है वही मैं आप लोगों को यहाँ पे देने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले देखते हैं आपकी चंडीगढ़ और जम्मू में जो है वैकेंसी related इशू। तो देखो यहाँ चंडीगढ़ पे जो है 322 लोगों को यहाँ पे पोस्टिंग दी जानी थी, जबकि यहाँ पे जो है आपको 132 लोगों को ही नहीं joining दी जा रही है। मतलब ऐसा सुनने में आ रहा है कि 132 लोगों को ही joining दी जा रही है। बाकी और जैसे कि एक ऑडियो viral हुआ था तो उस ऑडियो में जो है वहाँ बात, उसमें बात ये हो रही थी कि यहाँ पे जो है मिसप्रिंट हो गई थी कुछ वैकेंसी। तो देखो मैं तो इस चीज़ को ऑडियो की एकदम पुष्टि नहीं करता हूँ और ऑडियो जो है सच है झूठ है मैं इस बारे में कुछ नहीं कहना चाहता। बाकी ये ज़रूर है उस ऑडियो में जो ये कहा गया था कि जो यहाँ पे मिसप्रिंट हुई है वैकेंसी किसी क्लरिकल मिस्टेक की वजह से। तो देखो ऐसा नहीं हुआ है, ऐसा मैं नहीं मानता कि ऐसा हुआ होगा, क्योंकि जनवरी के अंदर ही जो है इनकी रिवाइज जो है आपकी वैकेंसी रिवाइज की गई थी और उसमें जो है आपको मान लो कि पहले अगर मिसप्रिंट हुआ होगा वैकेंसी के टाइम में, तो जनवरी में जो रिवाइज हुआ था वैकेंसी के बारे में सारा कुछ डिटेल से दोबारा देखा गया था कि किस division किस जोन में जो है कितनी कितनी पोस्ट है खाली और वहाँ पे कैसे अपने को पोस्टिंग दी जानी, तो वहाँ पे वो गलती पकड़ में ज़रूर आ सकती थी। तो ऐसा मेरे को लग नहीं रहा। बाकी यहाँ पे मैं, अ, सुनने में आ रहा है कि एन आर जोन के सभी division के साथ में जो है ऐसी प्रॉब्लम है वैकेंसी related, तो कि वहाँ पे जो है ज़्यादा बंदों को जो है पैनल जारी कर दिया गया जबकि इतनी वैकेंसी नहीं है। लेकिन मैंने जैसे कि एनआर में जो मेरे काफ़ी सारे दोस्त ड्यूटी कर रहे हैं तो उनसे पूछा तो एनआर में जो है बहुत ही भारी वैकेंसी है, मतलब हर स्टेशन पे लगभग ओवर टाइम चल रहा है, दो दो तीन तीन मतलब station master जो है कम है हर स्टेशन पर, और लगातार उन लोगों को जो है रेस्ट वगैरह नहीं मिल रहे हैं, कहीं कहीं दिन तक उनको रेस्ट नहीं मिल रहे हैं। तो इस हिसाब से अगर उस उनकी बातों को देखी जाए तो एनआर में जो है काफ़ी वैकेंसी है। और अकेले में अगर चंडीगढ़ की बात करूं, दूसरा अपने पास मुद्दा ये भी उठता है कि अकेले में चंडीगढ़ की बात करूं तो यहाँ पे 322 लोगों का जो है कैडर दिया जा रहा है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे जो है 322 का कैडर है ये कुछ ज़्यादा भी लग रहा है, क्योंकि 322 एक जोन में, एक चंडीगढ़ अकेले जोन में जो है 322 कुछ ज़्यादा हो सकते हैं, लेकिन हाँ इनको जो है एडजस्ट किया जा सकता है। जैसे कि चंडीगढ़ से आपके दूसरे डिवीजनों की जो ऑन रिक्वेस्ट लगी हुई है, जो स्पाउस बेस्ड ट्रांसफ़र लगे हुए हैं और जो म्यूचुअल ट्रांसफ़र लगे हुए हैं, तो उनको अगर यहाँ पे जो इनका सबका ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा ऑन रिक्वेस्ट वालों का, तो फिर वहाँ पे जो है वैकेंसी बन जाएगी और इनमें से जो है वहाँ पे बंदे फिर सेलेक्ट कर लिए जाएंगे। तो इस प्रकार जो है यहाँ पे 120 बंदों को तो इन्होंने ले ही रहे हैं इनिशियल, और बाकी बंदों को अगर ये यहाँ पे जो रिक्वेस्ट वगैरह लगी हुई है इनके पास से, तो उनका अगर ट्रांसफ़र करते हैं तो वहाँ पे वैकेंसी बन जाएगी, तो इनमें से फिर से ले लिया जाएगा। लेकिन फिर भी मेरे को नहीं लगता कि इतना 200 का डिफरेंस यहाँ पे होना चाहिए, क्योंकि 200 लोगों की तो वहाँ से रिक्वेस्ट लगी नहीं होगी। बाकी अपन जो है इसका वेट ही कर सकते हैं, एक दो सप्ताह में अपन इनका वेट करते हैं, कुछ ना कुछ यहाँ पे जो है ज़रूर कुछ निकल के आएगा। बाकी आप सभी को डरने की कोई आवश्यकता नहीं है, आप सभी की जो है नौकरी यहाँ पे 100% लगेगी। बात करते हैं Jodhpur division में 69 को ही joining क्यों दी गई। तो देखो इसके पीछे का क्या गणित है। तो सबसे पहले यहाँ की, यहाँ पे जो टोटल पोस्टिंग है वो 343 है, 343 लोगों की यहाँ पे टोटल station master का कैडर है Jodhpur division में। अब यहाँ पे 40 से 45 लोग अभी एलडीसी के थ्रू वहाँ पे training कर रहे हैं, station master बने हैं, और मान लो यहाँ से 236 लोगों को इन्होंने इनिशियली यहाँ पे पैनल जारी कर दिया Jodhpur division के लिए। तो ये जो है यहाँ से लगभग बन जाते हैं अपने पास में 280 कैंडिडेट के करीब। तो देखो 343 का टोटल कैडर है और 280 आपने यहाँ से नए station master दे दिए हैं। तो क्या पहले वहाँ पे इतने station master, 60 station master वहाँ पे काम कर रहे हैं? तो ये जो कैडर है ये तो आपका 280 लगभग आपके जो फुल कैडर है वो तो इतने कैंडिडेट तो यहाँ से हो ही गए। तो यहाँ पे ज़रूर जोधपुर में आपकी जो वैकेंसी एक्सिस है, ये मैं ज़रूर कहूँगा, ये मैं 100% कहूँगा कि जोधपुर में जो वैकेंसी एग्जिस्ट है और यहाँ पे जो 69 बंदे लिए गए हैं, हो सकता है इनमें प्लस माइनस और हो जाए कुछ। बाकी जो है यहाँ पे वैकेंसी एग्जिस्ट है, 236 बंदों की यहाँ पे रिक्वायर्ड नहीं है। तो अब देखो, अब 236 बंदों में से 69 के अलावा जो है और बंदे इसमें कैसे अपने जो है ऐड हो सकते हैं, कैसे उनको Jodhpur division में अलॉट हो सकता है। तो यहाँ पे जोधपुर से जो है जयपुर और अदर जोन की, यानी कि आपके इंटर division की रिक्वेस्ट लगी है 50-60 लोगों की, और 50-60 लोगों की जो है यहाँ पे इंटर railway यानी दूसरे जोन में जाने की रिक्वेस्ट लगी हुई है। तो अब देखो अगर 50-60 इनको निकाल दे और 50-60 इनको निकाल दे तो यहाँ पे 100 जो है station master फिर से बाहर हो जाएंगे, जो जिनका ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। अगर इनका ट्रांसफ़र कर दिया जाता है तो फिर जो है यहाँ पे 100 बंदे और Jodhpur division डिमांड करेगा 100 बंदों की, और ये 100 बंदे इन्हीं में से होगा जो 69 यहाँ रखे और वापस भेजे ना, उन्हीं में से 100 बंदे इनको वापस मिल जाएंगे। तो इस प्रकार जो है यहाँ पे जगह बन सकती है। बाकी फ़िलहाल यहाँ पे कोई जगह नहीं है, इतने ही बंदों को यहाँ पे Jodhpur division अलॉट होगा, बाकी बंदों को यहाँ पे Jodhpur division अलॉट नहीं होगा क्योंकि वहाँ पे वैकेंसी ही नहीं है। इसके बाद में बात करते हैं सभी को जो है joining कब तक होगी। तो देखो यही आपके वैकेंसी वाला यहाँ पे इशू चल रहा है। हमारे टाइम में कोई इशू नहीं था, एकदम फेयर वैकेंसी हुई थी, एकदम बड़े आसानी से और बहुत जल्दी ये हमारी सभी लोगों की training यहाँ पे साथ करवा दी गई थी। और लगभग 400 से 500 स्टेशन मास्टरों की training जो है उदयपुर के अंदर, और बाकी आप लोगों की भी यहाँ पे training साथ हो सकती है, ऐसा कोई इशू नहीं है। कई लोग बोल रहे हैं कि सर हमारी training जो अगले साल तक चली जाएगी या 5 महीने बाद होगी या जो है नेक्स्ट ईयर आपके दिसंबर तक चलेगी, तो ऐसा नहीं है। आपकी training सबके साथ भी हो सकती है, बस ये वैकेंसी वाला जो इश्यू है जैसे ही आपके निपट जाएगा तो आप सभी लोगों की यहाँ पे training बहुत जल्दी करवा दी जाएगी, सभी को joining जल्दी दे दी जाएगी। अब ये training वाला इश्यू है, अब ये जो वैकेंसी वाला इश्यू है इसमें भी, इसको भी जो है जल्दी इसका सॉर्ट आउट हो जाएगा। वहाँ से ट्रांसफ़र करेंगे, वहाँ जगह बनाएंगे और वहाँ पे फिर आपको पोस्टिंग दे दी जाएगी। करते हैं joining किस अकॉर्डिंग मिलती है, मेरिट वाइज या कैटेगरी वाइज। तो देखो joining तो जो है आपके कैडर की अलग अलग जो कैटेगरी होती है उसी के अकॉर्डिंग मिलती है कि यहाँ पे ओबीसी की कितनी सीट है, जनरल की कितनी सीट है, सारी कुछ है ना। बाकी जैसे कि अब यहाँ पे जैसे कि 236 का टोटल कैडर था और उसमें से अलग उसमें जनरल के भी थे, ओबीसी के भी थे, एससी एसटी के भी थे। अब इनमें से जो है यहाँ पे 69 ही कैंडिडेट को लिया गया है और इनकी सबकी जो है मेरिट अलग अलग थी। तो अब ये 69 कैंडिडेट लिए गए हैं, इनको भी यहाँ पे कैटेगरी के अनुसार ही लेंगे, क्योंकि देखो यहाँ पे फिर एक ऑब्जेक्शन हो जाएगा अगर यहाँ पर टॉप मेरिट वालों को ले लिया जाएगा तो इसमें तो आपके जनरल जनरल के कैंडिडेट आ जाएंगे 69। तो ऐसा नहीं होगा। जिस रेशो में ये 236 पोस्टें बटी हुई थी उसी रेशो में जो है 69 को भी बांटा गया होगा। और इसमें फिर जो है आपके जनरल के ओबीसी के, जैसे कि आपको 69 में से 20 बच्चे इन्होंने जनरल के उठा लिए, 20 इन्होंने ओबीसी को उठा लिए या 15 एसटी को उठा लिए, ऐसे करके इन्होंने 69 टोटल भरी है। इन्होंने यहाँ पे मेरिट के हिसाब से नहीं उठाया है, इन्होंने यहाँ पे कैटेगरी के हिसाब से उठाया है। जो कैटेगरी में टॉप पे हैं तो 69 में उनका कैटेगरी के अकॉर्डिंग उन्होंने डिवाइड कर लिया। इस प्रकार जो है आपकी मेरिट ऊपर नीचे हो गई। कुछ कैंडिडेट बोल रहे हैं कि सर 236 में से मान लो मेरी जो रैंक सर यहाँ पे 25वीं थी और एक एसटी या एससी कैंडिडेट कोई भी होगा उसकी रैंक जो है 50वीं थी, फिर भी जो है उसका यहाँ पे सिलेक्शन हो गया और मेरे को जो है वहाँ पे बाहर कर दिया गया, मेरे को division अलॉटमेंट नहीं हुआ। तो देखो इसमें ये कैटेगरी वाला रोल ही फंसा होगा, तभी आपके जो है दिक्कत आई है, अन्यथा नहीं आई। मेरिट के हिसाब से उठाएंगे तो फिर कैटेगरी का वहाँ पे काफ़ी इशू हो जाएगा, काफ़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। तो आपको जो ये 69 कैंडिडेट चुने गए हैं उनमें आपके कैटेगरी का ध्यान रखा गया है। और जिस ये कैटेगरी जो बांटी गई है वो आपके जिस अकॉर्डिंग आपके 236 को बांटा गया था उसी रेशो में जो है ये बांटे गई है, इसलिए आपकी जो है मेरिट उसमें ऊपर नीचे हो रही है। इसके बाद में अपन बात करते हैं जिनको joining नहीं दी जा रही है उनको कहाँ joining दी जाएगी। तो देखो अगर मैं Jodhpur division वालों की बात करूँ तो वहाँ पे जैसे कि अगर जगह बन जाती है तो जितनी जगह बनेगी ट्रांसफ़र करने के बाद में तो इन कैंडिडेट में से उनको वहाँ पे पोस्टिंग दे दी जाएगी। तो ये प्रोसेस थोड़ी सी टाइम टेकिंग हो सकती है अगर ऐसा करेंगे तो। और ऐसा अगर उनका ट्रांसफ़र नहीं करके और आपको जो है कोई अलग जोन भी दिया जा सकता है, जैसे कि आपको जो है डब्ल्यू सी आर में भेज दो या किसी जोन में भेज सकते हैं, और आपको जो है अलग अलग डिवीज़नों में भेज सकते हैं। जिस division में जो है आपकी रिक्वायर्ड होगी, जहाँ पे पोस्टिंग कम होगी तो वहाँ पे आपको भेज सकते हैं। और ऐसा हुआ भी है दोस्तों, पहले पिछली बार लोको पायलट की वैकेंसी में ऐसा हुआ है, जहाँ पे पोस्ट एग्जिस्ट हो रही थी तो उन लोगों को जो है बाहर भेज दिया गया था, कोलकाता या बॉम्बे वगैरह इधर उनको भेज दिया गया था। और या हो सकता है आपको जो है अस्थायी तौर पे कुछ टेम्प्रेरी बेस पे, टेम्प्रेरी ऑर्डर के अंदर भी आपको भेजा जा सकता है कि जब भी जैसे कि आपको Jodhpur division अलॉट हुआ है, यहाँ पे जोधपुर में वैकेंसी नहीं है तो आपको टेम्प्रेरी बेस में कहीं दूसरे जोन में भेज दिया जाएगा और वहाँ से जब उस जोन की जो वैकेंसी फिलअप हो जाएगी और जोधपुर में वैकेंसी हो जाएगी तो आपको जो है वापस यहाँ पे ले आया जाएगा। तो ऐसा भी हो सकता है, जैसे कि मैंने एक फ्रेंड से बात हुई तो उसने बताया कि यहाँ पे 50 गार्ड को जो है लखनऊ से, यानी लखनऊ में एग्जिस्ट हो रहे थे और फिरोजपुर में कम पड़ रहे थे, दोनों एनआर के ही division है। तो यहाँ लखनऊ से है पचास गार्डों को जो है फिरोजपुर division में टेम्प्रेरी बेस पर लगाया गया है। तो जब फिरोजपुर division की वैकेंसी कंप्लीट हो जाएगी, फुलफिल हो जाएगी, तो इन पचास गार्डों को जो है वापस लखनऊ भेज दिया जाएगा। तो ऐसा भी आपके साथ में हो सकता है। और बाकी जो है कुछ लोगों ने जीएम से यहाँ पे बात की है, तो जीएम ने जो है आश्वासन दिया है कि आपको जो है एनडब्ल्यूआर में ही रखा जाएगा। बाकी और एनडब्ल्यूआर में अगर रखते हैं तो एनडब्ल्यूआर में भी इतनी सारी वैकेंसी कहाँ से लाएंगे, तो ये सारा कुछ जो है थोड़ा टाइम के ऊपर छोड़ देना चाहिए कि जो है क्या होगा। इसके बाद में बात करते हैं आपको division अलॉटमेंट कैसे होता है। तो देखो division अलॉटमेंट तो आपका रैंडम ही होता है, और division अलॉटमेंट में सबसे पहले तो आपका होम होम जो division है उसका ध्यान रखा जाता है कि आपने जिस जोन से फॉर्म अप्लाई कर रखा है और आपका घर उसी जोन के किसी division में पड़ता है, तो कोशिश की जाती है कि आपको आपका घर जिस division में पड़ रहा है वो division आपको दिया जाए। अगर उस division में जो है वैकेंसी फुलफिल हो जाती है और वैकेंसी ज़्यादा नहीं होती है तो आपको फिर जो है दूसरे जो division है उसमें से रैंडम आपको कोई सा भी division यहाँ पे दिया जा सकता है। यहाँ आपका ना तो मेरिट का रोल होता है ना आपका यहाँ कैटेगरी का रोल होता है, यहाँ पे जो है आपका रैंडम ही आपको division अलॉटमेंट होता है। इसके बाद में बात करते हैं जिनको division अलॉटमेंट के बाद भी joining नहीं दी जा रही उनका क्या होगा। जैसे कि यहाँ पे दो सौ छत्तीस कैंडिडेट को Jodhpur division दिया गया था और उनको वहाँ पे सिक्सटी नाइन को रखे बाकी को भेज दिया, तो उनका क्या होगा। तो उनको देखो, उनको जॉब से तो नहीं निकाल सकते, ये तो आपको एक सौ एक परसेंट दावे के साथ मैं कह रहा हूँ। आप इस चीज़ की टेंशन बिल्कुल भी नहीं करें कि हमें जो है हमारी जॉब सिक्योर नहीं है। इसमें टाइम थोड़ा कम ज़्यादा लग सकता है आपकी joining में, बाकी आपकी जो है यहाँ पे जॉब हंड्रेड परसेंट सिक्योर है, उसमें आपको डरने की कोई आवश्यकता नहीं है। आपको इंडिया के किसी भी कोने में जॉब दे, railway को जॉब देना ही होगा, एक सौ एक परसेंट आपको जॉब देना ही होगा। आपका सिलेक्शन हो गया, सारी कुछ आपने प्रक्रिया फॉलो की है, तो इसमें आपको डरने की बिल्कुल ही आवश्यकता नहीं है। और जितने मैक्सिमम कोशिश करेगा railway, अगर आप एन डब्ल्यू आर में हो तो एन डब्ल्यू आर में ही अगर वैकेंसी होती है तो बाहर से दूसरे जोन से नहीं लाके आप ही लोगों को जो है एडजस्ट करेंगे एन डब्ल्यू आर में, तो वैकेंसी कम ज़्यादा यहाँ पर हो सकती है। हो सकता है बीकानेर में जैसे नाइन्टी कैंडिडेट को लिया गया है तो बीकानेर में भी बहुत सारे ट्रांसफ़र वगैरह होने वाले हैं स्पाउस बेस के, और ऑन रिक्वेस्ट ट्रांसफ़र भी लगा रखी है, तो वहाँ भी अगर वैकेंसी फिल कम होती है तो आपके जो इधर एग्जिस्ट हो रहे हैं बंदे उनको यहाँ बीकानेर division में एडजस्ट कर दिया जाएगा। तो ये सारा कुछ होगा। और इसके बाद में अगर फिर भी अगर वैकेंसी एग्जिस्ट होती है तो आपको फिर दूसरे जोन में जो भी नियर बाय जोन रहेंगे या जहाँ भी वैकेंसी खाली रहेगी वहाँ पे आपको जो है पोस्टिंग दे दी जाएगी। इसके बाद में बात करते हैं current status of vacancies in Jaipur division, Ajmer, Jodhpur, Bikaner, Chandigarh और जम्मू। तो देखो इनका करंट स्टेटस वैकेंसी का तो मैं पता नहीं लगा पाया, काफ़ी मैंने प्रयास किए, बाकी ये पॉसिबल नहीं हुआ कि कहाँ पे जो है कितनी वैकेंसीज है। तो आप सभी लोग जो है इसका पता आप आरटीआई लगा के जो है इसका पता लगा सकते हो। जिस भी division का आपको पता लगाना है आप उसके बारे में आरटीआई लगा दो कि जो है यहाँ पे कितनी station master की वैकेंसी खाली है, कितने का कैडर है, आपको आरटीआई में सारा कुछ जवाब मिल जाएगा। इसके बाद में जो बात करते हैं जो प्रॉब्लम चल रही है उसका कैसे सॉर्ट आउट होगा, तो सॉर्ट आउट इसका यही है कि यहाँ पे जो पहले सारे को ट्रांसफ़र वगैरह निपटाया जाए, जिनका जहाँ ट्रांसफ़र होना है उसके बाद में जो है वहाँ पे वैकेंसी देखी जाए कि वैकेंसी जो है कितनी फिल है और कितनी फिलअप अपन कर सकते हैं जो एक्सेस कैंडिडेट है। और उसके बाद में उनसे भी अगर वैकेंसी फिलअप हो जाती है then उसके बाद में जो बचे हुए कैंडिडेट है उनको वहाँ पे बाहर भेजा जाएगा, जिस भी जोन में भेजा जा सकता है जहाँ पे वैकेंसी खाली होगी। इसके बाद में बात करते हैं क्या मेरिट फिर से बनेगी। तो देखो यहाँ मेरिट मेरे को नहीं लगता फिर से बनेगी, क्योंकि यहाँ पे आपके जम्मू इस Chandigarh Zone में जो 132 कैंडिडेट लिए हैं उनमें भी जो है उनको आपकी कैटेगरीज वाइज मेरिट से उठाया होगा। तो जैसे कि आपकी ओबीसी, एससी, एसटी या जनरल, इन तीनों में 132 कैंडिडेट में इन तीनों के ही बंदे हैं, तो इनको मेरिट के अकॉर्डिंग ही पहले ही उठाया है। तो यहाँ पे दोबारा मेरिट जो है नहीं बनेगी।